नए साल के आगाज के साथ ही कुछ बड़े बदलाव होने वाले हैं। आइए आपको बताते हैं किन बदलाव के साथ नया साल आगाज करने वाला है और आपके जीवन पर इस बदलाव का असर क्या होगा। साल भर में केवल चार G S T R three B return form भरे जाएंगे। अभी तक कारोबारियों को four G S T R three B से संबंधित बारह फॉर्म भरने होते हैं, लेकिन एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से कारोबारियों को साल में केवल चार फॉर्म ही भरने होंगे। बताते चलें कि सरकार ने जीएसटी रिटर्न फाइलिंग की प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए मासिक भुगतान के साथ त्रैमासिक रिटर्न दाखिल करना योजना लागू की है। इस बारे में ऐसा कहा जा रहा है कि इस योजना से कारोबारियों के व्यावसायिक खर्चों में कमी आएगी, क्योंकि पहले की तुलना में केवल आधी संख्या में ही रिटर्न दाखिल करने होंगे। चेक से पेमेंट करने के नियम में होगा बदलाव। जैसे ही नए साल का आगाज होगा, वैसे ही चेक से पेमेंट करने के नियम में भी बदलाव का आगाज होगा। बैंकिंग धोखाधड़ी पर लगाम कसने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से चेक पॉजिटिव पे सिस्टम लागू करने का फैसला किया है। इस नए बदलाव के तहत तीसरी पार्टी को चेक जारी करने वाले व्यक्ति को अपने चेक की जानकारी भी भेजनी होगी और पचास हजार से अधिक के भुगतान वाले चेक को रिकन्फर्म करना होगा। सरल जीवन बीमा योजना दो हज़ार इक्कीस से होगी शुरू। एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से भारतीय बीमा विनियामक एवं विकास प्राधिकरण सरल जीवन बीमा योजना आरंभ करने जा रहा है और सभी बीमा कंपनियों को इस पॉलिसी को बेचने के आदेश भी जारी किए गए हैं। ये पॉलिसी पांच लाख रुपए से लेकर पच्चीस लाख रुपए तक की होगी। UPI पेमेंट में होगा बदलाव। एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से गूगल पे और फोन पे वगैरह से की जाने वाली पेमेंट से भुगतान करना थोड़ा सा महंगा पड़ने वाला है। National Payment Corporation of India की ओर से निर्णय लिया गया है कि थर्ड पार्टी ऐप प्रोवाइडर्स की ओर से इस्तेमाल की जाने वाली UPI पेमेंट सर्विस पर अतिरिक्त शुल्क लगेगा। पेटीएम को इस दायरे से बाहर रखा गया है। मोबाइल पर लैंडलाइन से कॉल करने के लिए लगाना होगा जीरो। एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से मोबाइल पर लैंडलाइन से कॉल करने पर जीरो लगाना जरूरी होगा। इससे दूरसंचार कंपनियों को मोबाइल और लैंडलाइन सेवाओं के लिए पर्याप्त मात्रा में नंबर बनाने की सुविधा मिलेगी। कारों की कीमत में होगी बढ़ोतरी। नए साल के आगाज पर ऑटोमोबाइल कंपनियां वाहनों की कीमतों में बढ़ोतरी करने जा रही हैं और ये बढ़ोतरी मॉडल के आधार पर तय की जाएगी। कॉन्ट्रैक्ट लेस कार्ड के जरिए किए जाने वाले भुगतान में होगी बढ़ोतरी। कोविड नाइनटीन की वजह से देश में ऑनलाइन पेमेंट का चलन देखने को मिला और इसी बात को देखते हुए नए साल से कॉन्ट्रैक्ट लेस कार्ड के जरिए पांच हजार रुपए तक की पेमेंट की जा सकेगी। अभी तक इस तरह के पेमेंट की लिमिट दो हजार रुपए है।
चार पहिया वाहनों को फास्टैग लगाना होगा जरूरी। नया साल शुरू होने में मुश्किल से एक हफ्ता बचा है और आने वाले साल के लिए सरकार की ओर से वाहन संबंधी कुछ बदलाव किए गए हैं। 1 जनवरी 2021 से गाड़ी पर फास्टैग लगाना अनिवार्य है। ऐसा इसलिए किया गया है ताकि टोल प्लाजा पर लंबे जाम से निजात तो मिले ही, साथ ही टोल टैक्स की वसूली भी सुरक्षित रूप से की जा सके। बताते चलें कि जिन गाड़ियों पर फास्टैग नहीं होगा उनसे दोगुना टोल टैक्स वसूला जाएगा। म्यूचुअल फंड के निवेश में होगा बदलाव। 1 जनवरी 2021 से म्यूचुअल फंड निवेश के नियमों में भी बदलाव होने जा रहा है। सेबी ने निवेशकों के हितों को ध्यान में रखते हुए म्यूचुअल फंड के नियमों में बदलाव करने की घोषणा की है। इस तरह के नियमों के तहत नए साल से फंड का 75% भाग इक्विटी में निवेश करना आवश्यक हो, जो कि अभी तक 65% है। आने वाले साल में मोबाइल ऐप से होगी जनगणना। देश में जनगणना सबसे पहले 1865 में की गई थी और अब तक 15 बार जनगणना हो चुकी है। ये पहली बार होगा जब देश भर में नए साल से होने वाली सोलहवीं जनगणना मोबाइल ऐप के माध्यम से की जाएगी। इसमें डिजिटल तरीके से आंकड़े उपलब्ध होंगे। मोबाइल ऐप के जरिए 16 भाषाओं में जानकारी देने की सुविधा होगी। इस जनगणना के लिए जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के लिए 1 अक्टूबर 2020 की तारीख तय की गई थी, जबकि देश के अन्य स्थानों के लिए 1 मार्च 2021 की तारीख तय की गई है। केवल हॉल मार्किंग वाले स्वर्ण आभूषण ही बिकेंगे। सरकार की ओर से यह सूचना जारी की गई है कि 15 जनवरी 2021 से केवल हॉलमार्क वाले स्वर्ण आभूषण ही बिकेंगे। हालांकि सरकार ने अभी तक बन चुके आभूषणों को बेचने के लिए एक साल का समय दिया है, लेकिन अगर उसके बाद कोई बिना हॉलमार्क वाला आभूषण बेचता हुआ पाया गया तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी, यानी उस पर कम से कम 1 लाख रुपए का जुर्माना लगने के साथ ही मुकदमा भी चलेगा। 2021 में जियो भारत में 5G इंटरनेट सेवा लॉन्च करेगा। जब से भारत में 5G इंटरनेट की बात चली है तब से लोगों को इस सेवा का बड़ी ही बेसब्री से इंतजार है। रिलायंस कंपनी के सीईओ मुकेश अंबानी ने अपने एक वक्तव्य में कहा है कि जियो साल 2021 में 5G इंटरनेट की सेवा लागू करने की योजना बना रही है और ये सेवा भारत सरकार की आत्मनिर्भर भारत नीति के तहत पेश की जाएगी। अगले साल से इन फोनों पर नहीं चलेगा व्हाट्सएप। अगले साल कुछ एंड्रॉयड और आईफोन पर व्हाट्सएप चलना बंद हो जाएगा। व्हाट्सएप अगले साल से केवल एंड्रॉयड 4.0.3 ऑपरेटिंग सिस्टम और उससे नए सॉफ्टवेयर और आईफोन में iOS 9 और उसके बाद के लेटेस्ट सॉफ्टवेयर पर चलेगा। आईफोन 4 और उससे पुराने मॉडल्स पर व्हाट्सएप अगले साल से सपोर्ट नहीं करेगा। वहीं सैमसंग गैलेक्सी S2, HTC Desire और मोटोरोला ड्राइड रजार जैसे एंड्रॉयड फोन पर व्हाट्सएप अगले साल से नहीं चलेगा। लोकल वोकल के लिए प्रशांत त्रिपाठी की रिपोर्ट।
हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें।